गुरुवार शाम को महाकाल मंदिर में मुस्लिम युवक के घूमते हुए कुछ फोटो सोशल मीडिया पर वाइरल हुए लेकिन जब इसकी हकीकत पता की गए तो जानकारी लगी की महरास्ट के गोंदिया से जुनेद इद्रीश शेक बाबा महाकाल के दर्शन करने आये हैं और वे यहां अकसर दर्शन करने आते रहते हैं और लगतार पांच वर्शों से दर्शन करने आ रहे हैं उनकी द्वारा बताया गया कि मैं पिछले पांच सालों से बाबा के दर्शन करने आ रहा हूँ मेरे कई साथी भी यहां दर्शन करने आते हैं और चले जाते हैं यहां किसी भी धर्म के लिए रोक टोक नहीं है कुछ पर बम महाकाल की कृपा है मुझे जैश्री महाकाल बोलने में कोई दिक्कत नहीं है आपको बता दें कि महारास्ट के गोंदिया से मुसलिम यूवक जुनैद इद्रेश शेक बाबा महाकाल के दर्शन करने आये थे उनके साथ सनी और शम्मी जैसवाल मंदर में पहुंचे थे यूवक जुनैद शम्मी जैसवाल की गाड़ी चलाते हैं शम्मी जैसवाल का कहना ह कि हम पूरे देश ज्योति लिंग दर्शन साथ ही जाते हैं और दिनेश जी मेरे साथ दर्शन करते हैं गोंदिया में शिवलिंग मंदिर है मंदिर में पूरा शहर शिव भक्ती करता है उसमें सभी धर्म के लोग शामिल है दान भी करते हैं और प्रसाद पर चढ़ाते हैं महा प्रास्ट में महाकाल के भक्तों के नाम से वाच्टसप गुरूप भी है जिसमें हिंदू-मुस्लिन सभी धर्म श्रद्धालू शामिल है इन समू ने महाकाल मंदिर में 110 किलोग्राम लड़ू 100 लीटर दूद की खीर का भोग भी लगाया है इनुने महाकाल इश्वर में महार प्रूद्रा भी शेक कराया और प्रसाद वित्रण किया वहीं महाकाल मंदिर प्रशासक गणेश धाकर ने सभी का भगवान महाकाल का दुपट्टा उड़ा कर सम्मानित किया वह प्रसाद भेट किया प्रशासद भी शेक किया वह प्रसाद से भी और हमारे महाराच जी इनके द्वारा मुझे बहुत अच्छा लगा प्रसाद के तरफ से भी कोई तखनित नहीं करें बुर्मा में यहां पर आते रहा हूं और पावासम पर यहां वहां आश्ता रही है वहां पांस साल हो गया ह मैं पांस साल के बिर sous my आपके बहुत सारे साथ gathering है जी बिल्कुल आते और जहारत करके निकल जाते है तो बहुत जाते है बहुत है कि अपने भाईयों को यह नी बताना चाहूंगा कि आप लोग भी आईये बाब महाकाल के दर्शन करके उन्हें लाग लीजे बाब महाकाल कि किसी एक धर्म के नहीं है, बाब महाकाल के भप नाम का गुरूप है बाब महाकाल के लिए बाब महाकाल कि टाइम एट के लिए मंध्र प्रदेश के उजेन से विजेंद्र यादव की रिपोर्ट